BIHAR TV, नई सोच नई दिशा।
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं कुलसुम फातिमा और आप देख रहे हैं BIHAR TV. नालंदा के सांसद कौशलेंद्र कुमार राजगीर स्टेशन पर मलमास मेला स्पेशल ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। उद्घाटन समारोह में राजगीर के विधायक कौशल किशोर, हरनौत के पूर्व विधायक इंजीनियर सुनील कुमार, ADRM Danapur अनुपम चंदन ने संयुक्त रूप से हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सांसद कौशलेंद्र कुमार ने बताया कि यह आकर्षक राजगीर मलमास मेला में यात्रियों के आने हेतु काफी सहूलियत देगा। बिहार के लोकप्रिय मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार ने इस बार राजगीर मलमास मेला में हर तरह का इंतजाम किया है। पर्यटक को अपनी ओर यह मेला आकर्षित कर रहा है। यह स्पेशल ट्रेन चलने से राजगीर मलमास मेला आने वाले श्रद्धालुओं के लिए काफी उपयोगी होगा। हमने पूर्व मध्य रेलवे हाजीपुर के महाप्रबंधक एवं रेलवे के वरीय अधिकारी उस ट्रेन चलाने के लिए बोला था। आज यह ट्रेन राजगीर से खुलकर विभिन्न स्टेशन होते हुए पटना पहुंचेगी एवं पटना में चलकर विभिन्न स्टेशन होते हुए राजगीर आने वाले श्रद्धालुओं को लेकर यह ट्रेन राजगीर आएगी। सांसद श्री कौशलेंद्र कुमार ने बताया कि माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के कुशल दिशा निर्देश में मेला काफी विशिष्ट होगा। लोगों के सुविधा हेतु टेंट सिटी, सस्ता खाना एवं बहुत सारे सुख सुविधाएं राजगीर आने वाले श्रद्धालुओं को मिलेगा। राज्य के मुख्यालय से लगभग सभी जिला जुड़े हुए हैं और इस मुख्यालय से पटना से यह ट्रेन राजगीर पहुंचेगी। इस अवसर पर senior DM Pankaj Kumar, ADM Rajgir DAK Sinha, ward पार्षद मीरा कुमारी, युवा नेता डॉक्टर शशिकांत कुमार टोनी, बिगुल सिंह, मुकेश कुमार, अमित कुमार, रिक्की, अधिवक्ता जदयू नेता सुवेंद्र राजवंशी मौके पर उपस्थित थे।
भारत सरकार के रेल विभाग के द्वारा स्पेशल ट्रेन की व्यवस्था की गई है। इसके लिए रेलवे के अधिकारी जो हमारे जीएम साहब हैं उनको मैं बधाई देता हूं और हमारे डीआरएम साहब, एडीआरएम साहब, सीनियर डीसीएम साहब, सरस्वती जी, सब लोग को मैं बधाई देता हूं। सब लोग की मेहनत से हम लोगों ने कई बार मांग किया था अभी मलमास मेले से पहले कि मलमास मेले में कम से कम पटना से जो सुविधाजनक राजगीर जाने की व्यवस्था, लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा मिले, इसके लिए मैंने मांग किया था। इस मौके पर कल जीएम साहब का फ़ोन आया कि आज से ट्रेन चालू हो गया, आपको हरी झंडी दिखाइए। इसके लिए मैं शुभकामना देता हूँ। और मलमास मेले में ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा हो, ये हम लोगों को भरोसा और विश्वास लोगों को दिलाता हूं कि जो भी राजगीर के लोग आएंगे उनको ज़्यादा से ज़्यादा मलमास मेले का सुविधा मिलेगा। आज माननीय मुख्यमंत्री जी भी मेला का उद्घाटन किए, उसमें कई तरह का, जब हम लोग घूम घूम कर देख रहे थे तो रहने का व्यवस्था, शौचालय की व्यवस्था, माने खाने का सस्ता खाने की व्यवस्था, आम लोगों को, नागरिक को जो सुविधा मिलना चाहिए वो राजगीर में व्यवस्था हुई है राज्य सरकार के द्वारा। आज रेलवे की जो सुविधा मिली है रेलवे भारत सरकार के द्वारा, इन सबको मैं बधाई देता हूँ, धन्यवाद देता हूँ कि मलमास मेले को ज़्यादा से ज़्यादा लोग यहाँ पहुँचे और उनको ज़्यादा से ज़्यादा सुविधा मिले, इसके लिए राज्य सरकार भी तत्परता से काम की है। मैं बिहार के मुख्यमंत्री जी को भी बधाई और धन्यवाद देता हूँ, उन्होंने मेले में आकर हर चीज़ को अपने देखा, उद्घाटन भी किया। बहुत बहुत धन्यवाद। आइए आइए, बधाई।
सर करेंगे सर करेंगे दो शब्द सर। सर जरा
DRM
sir आप सर आप सर कुछ हम कुछ पब्लिक का कुछ डिमांड है सर, उस विषय में हम लोग जानना चाहेंगे सर।
हमसे जुड़े रहने के लिए और इसी प्रकार की ताज़ा खबरों को पाने के लिए हमारे YouTube channel Bihar TV को सब्सक्राइब करें और तुरंत नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।